आज बात करने वाले हूं मैं आप सब के साथ लग और सक्सेस के बारे में हर किसी को लग चाहिए कि हमारी किसमत सबसे अच्छी हो हम सब ऐसा चाहते हैं पर सबसे अच्छी तो किसी एक की हो सकती है लेकिन हम सब उस एक में सामिल हो सकते हैं यानि हम सब अपने अपने हिसाब स अपने लिए लखी बन सकते हैं, सक्सेस्फूल बन सकते हैं, तो मैं हूँ आज आपके साथ सुनिता एर्टी काबरा, आपकी अपनी दोज सी ओ अप रेशम गोल्ड जूल्री एं लाइफ के अब रहें, आज आपको बताऊंगी बहुत ही अच्छा और सरल तरीका जिससे आप अपने लख को और ज्यादा एंस कर सकते हैं, सक्सेस्फूल बन सकते हैं, जादना चाहते हैं आप सब बिल्कुल बताऊंगी आपको आपने सुना हुगा बहुत सारे क्रिस्टिल्स के बारे में, मैंने भ कुछे क्रिस्टिल हैं, ऐसे तो क्रिस्टिल की दुनिया बहुत बड़ी है, लेकिन 5-6 क्रिस्टिल जिसके बारे में मैं एक एक करके आपको बताऊंगी, वो हर किसी को अपनी लाइफ में जरूर सामिल रखना चाहिए, हर किसी को अपनी घर में रखना चाहिए, क्योंकि व वो crystal देखने में बिलकुल ऐसा लगता है और इसे हम luck crystal या opportunity crystal भी कह सकते हैं luck by chance बहुत लोग बोलते हैं हम सब सुनते भी हैं तो बिलकुल अगर कहीं पे luck की एकदम से आजमाने की बात हो तो वहां पे crystal बहुत काम करता है green aventurine basically cause family का crystal होता है और जैसे कि हमको प्रता है कि सारे crystals किसी ने किसी mineral की composition से बने होते हैं तो जो green aventurine है ये भी कहीं minerals के composition से बना होता है और जब हम उसके साथ काम करते हैं तो कहीं न कहीं वो minerals हमारे साथ काम करके हमारे उसे related जो parameters हैं उन chapters में हमारी life में enhancement देते हैं तो अगर मैं green aventurine की बात करूँ तो green aventurine हमारी prosperity के लिए हमारे luck के लिए बहुत अच्छा होता है opportunities को क्योंकि इसके अंदर एक खासियत होती है ये opportunities को अपनी तरफ आकरसित करता है तो जो लोग भी business से अगर related है तो उनको green aventurine को जरूर अपनी life में रखना चाहिए इनके साथ काम करना चाहिए मैं आपको ये भी बताऊं कि आगे कि इनके साथ काम कैसे करना चाहिए आप अभी है समझे कि जो green aventurine होता है ये business के लिए बहुत अच्छा होता है हमारे luck के लिए opportunity के लिए जैसे कुछ लोग होते हैं बोलते हैं हमारे हमने बहुत सुना कि इसको अचानक से कुछ opportunity मिल गई लिए कि मुझे तो ऐसे आउसर मिलते ही नहीं है कि जहां पर मैं अपनी पिसमत आजमा पाहूं तो ये crystal ऐसा है कि अगर हम इसके साथ काम करते है तो ये opportunity इसको हमा हमारे हर चक्रा से रिलेटेड होता है तो ये हमारे हर चक्रा को बैलेंस करने भी बहुत अच्छा काम करता है हर चक्रा जिसके कारण जिसके डिस्बैलेंस होने से depression, anxiety, इंसान बहुत लोग फील करने लगता है कभी-कभी बहुत aggression में चला जाता है उनके relationship के problem आती है तो आप ये समझ सकते हैं कि अगर सिर्फ हम इस एक crystal के साथ काम करते हैं तो हमारे relationship के लिए फाइडे मंद होता है इसके साथ साथ कोई अगर depression में है anxiety में है उनसे बाहर निकलने में इसमें आसानी होती है किसी को hurt की किसी तरीके की problem है किसी को धड़कन बहुत लोग आते हैं बोलते ह कि हमारा जड़ा सी बात पे हमारा दिल बहुत पीज सी थरकना सुरू हो जाता है किसी भी तरीके की heart में blockage है किस तरीके की कोई problem है तो आप इसमें बहुत तरह के तंबल स्पी आते हैं कि इसके किसी भी form में लेकर आप उसको 10-15 मिनट तक ऐसे अपने दिल पर लगकर और 10- जो भी आपके इसूस हैं वो रिजॉल्व होने लगें लिए इन फैक्ट आइसाइच के लिए बहुत अच्छा होता है जैसे इसके जो छोटे टंबल्स होते हैं वो आइस के उपर रखकर जोनों आइस पे एक रिस्टिल रखकर आप अरभी समय तक लेट जाएं बिलकुल ब बंद करके तो आप देखेंगे कि अगर किसी के यह भी प्रोब्लम आ रहे है कि आईसाइट की दिक्कत हो रहे है या ग्लुकोमा की किसी को प्रोब्लम है तो इन सब में इस्टिल बहुत फाइदा करता है इसके साथ साथ ही अगर मैं बात करूं तो इसकी से रिलेटिक किसी करीके का कोई प्रोब्लम हो तो उसमें भी एक्रिस्टल हमारे लिए बहुत हैं तो अब सवाल उठता है कि इसको यूज कैसे करें और कैसे क्रिश्टल काम करते हैं तो उस बारे में मैं आपको बताना चाहूंगी कि क्रिस्टल के साथ आपको थोड़ा ताइम स्पेंड करना मैं थिसी पर में आपको मैं इस को बताया कि आपको अगर हर्ड से का रिलेटिड दिक्कत aproxim. सबस्फु के साथ दी करें एगर हर्ड के साथ लगाकर रखे जा को अगर इसे रिलेटिड प्रॉबल्लम है तो उसको आप को आप carbon been करें इन फेक्ट अगर सिफ आको पीस चाहिए तो आप उसको अपनी हाथ में इस तरीके से रहक कर आप आराम से आइस कि बैठ सकते हैं और इसको फील कर सकते हैं धिरे धिरे आप इसके वाइबरेशन फील करने लग जाएंगे जैसा कि मैंने बताया कि prosperity के लिए बहुत अच्छा होता है business, money को attract करने में, तो luck और success, दोनु चीज के लिए अगर ऐसी एक world में अगर उसको define करना हो तो मैं green aventurine कहूंगे, तो आप सब green aventurine के साथ मैं कहूंगे क्योंकि आज के time में हर किसी को luck भी चाहिए और success भी चाहिए, इंसा किरल आप कोई भी ऐसा काम करते हैं, जिसमें कि महनत हर चीज में जरूरी होती है, गिना महनत के कुछ नहीं हो सकता, तो मैं सिर्फ यह नहीं कहती आपको, कि आप सब green aventurine के साथ काम करेंगे, तो आपका केवल लग के भरो से आप सब कुछ पा लेंगे, महनत अबेस में कर्म प्रधान है, वर्क इस वर्क सिब डिटी इस गॉड, यह भगवान कृष्ण ने कहा है गीता में, लेकिन उसके साथ साथ लग का भी एक factor तो है, तो अगर कहीं पर ऐसा हो कि लग कोई competitive exam दे रहे हैं, या फूर जैसे कोई जो politicians हैं, कहीं पर tickets लेनी हैं, कि वहाँ पर सब कुछ पाई ने रखता है, लेकिन उसके साथ साथ किसमत भी एक factor होती है, वह अक्री की बात करें, उसको भी हम luck by chance ही कहते हैं, बहुत लोग tenders डालते हैं, तो इस तरीके का जो भी work होता है, जहां कहीं भी luck की जरूरत होती है, वहाँ पर आप crystal में इस crystal को use कर सकते हैं, इसका इस्तेमाल कर, इसका फाइदा लेकर, आप अपनी किसमत को और ज्यादा इन्हेंस कर सकते हैं, यह crystal जो होटे हैं, यह आप को जब कभी भी लेना चाहिए, प्रोग्रायम करवातर लेना चाहिए, प्रोग्रायम कर वाकर आप किसी भी crystal को, उसका best effect ले सकते हैं, तो उसमें सिर्फ आपको अपना intention के purpose से आपको कुष्टल चाहिए वो आपको inform करना होता है तो दोस्तों मैं आप सबसे और God से प्रे करूंगी कि सब कोई lucky बने, सब successful बने और सब अपनी अपनी life में बहुत अच्छे और आगे तक जाए Thank you